अंतिम दिनों के संकेत कार्यक्रम में मैं आपका स्वागत करता हूँ। अंतिम दिनों के संकेत, इस नाम को जब आप सुनते हैं तो आपको कैसा लग रहा है मुझे पता नहीं है, लेकिन मेरे दिमाग में एक सोच आती है और वो है ये है कि अंतिम दिनों के संकेत का मतलब सवाल उठता है कि क्या यह हमारे अंतिम दिनों में रहेगा या नहीं। दूसरा, संकेत का मतलब फैक्ट्स एंड फिगर्स, ऐसा दूसरे एंगल में कुछ सवाल उठते हैं। मुझे पता नहीं आप बाइबल को किस तरह पढ़ रहे हैं, पर Bible is full of facts, figures and evidences. मैंने हाल ही में एक कार्यक्रम देखा, एक बहुत फेमस क्रिमिनल लॉयर ने एक इंटरव्यू दिया है और उस इंटरव्यू में उन्होंने कहा कि कोर्ट के अंदर पहला जो है फैक्ट्स और एविडेंस ही चलती है। अ, चाहे कोई भी सिचुएशन हो, it's all based on facts. Every lawyer basis basis himself on facts and figures. आज इस कार्यक्रम में, अंतिम दिनों के संकेत कार्यक्रम में फैक्ट्स एंड फिगर्स बाइबल से ऑथेंटिक रूप से कहने के लिए ब्रदर जगन आए हैं। I welcome him to this program. Brother Jagan, बहुत खुशी हुई आपसे मिलके।
धन्यवाद।
आप बहुत से कार्यक्रम कर रहे हैं, सीधे बात भी कर रहे हैं, but one of the uniqueness of the Bible is it's an authentic book. And मेरा जो सवाल है, ऑफ कोर्स हम मैथ्यू 24 के एंगल में ही जा रहे हैं, लेकिन उसके पहले मेरा जो सवाल है, आप जब बाइबल पढ़ते हैं, हाउ डू यू कनेक्ट ये जो एंड टाइम फैक्ट्स जब आप देखते हैं, चाहे वो रेवलेशन हो या मैथ्यू 24 हो, हम उसके बारे में बात करेंगे, आप कैसे ओल्ड टेस्टामेंट और न्यू टेस्टामेंट को कनेक्ट कर रहे हैं, क्योंकि हर चीज़ का एक कनेक्शन होता है, और आप उसे कैसे, आप जब उसे पढ़ते हैं तो प्रभु उसे कैसे रिवील करता है?
आपने आरंभ करते ही ये बात कही थी ना, फैक्ट्स एंड फिगर्स।
जी हाँ, करेक्ट।
जानते हैं यीशु मसीह ने कहा था, वचन को सच साबित करने के लिए चिन्ह की आवश्यकता है।
हम्म
वो अद्भुत कामों के द्वारा और चिन्हों के द्वारा वचन को साबित करता रहा, मरकुस सोलह में। और फिर यूहन्ना चार अड़तालीस में क्या कहते हैं? यीशु यहूदियों से कहते हैं, तुम चिन्ह और अद्भुत कामों के द्वारा विश्वास नहीं करोगे।
हम्म
इस तरह संसार में जो महान काम होते हैं वो तो वचन को दृढ़ करने के लिए ही होते हैं। हमें जानना होगा कि वचन और चिन्ह ये दोनों आपस में जुड़े हैं। सभी चिन्ह नहीं, लेकिन वचन से जुड़े हुए चिन्ह। आपका दूसरा सवाल ये है कि आप इसे कैसे कनेक्ट करते हैं। देखिए, हर एक की सेवा अलग है।
देखिए, ये बात नहीं कि किसी की सेवकाई बड़ी है या छोटी है, हम देह के रूप में काम करते हैं, इसलिए हर एक व्यक्ति में अलग अनोखापन होता है। ईच एंड एवरी पास्टर, देखिए हर एक में विशेषता होती है।
स्पेशलिटी, एक स्पेशलिटी है।
जी हाँ, इस प्रकार आरंभ से संसार में घटने वाली घटनाओं के आधार पर परमेश्वर ने वचन को समझने में पवित्र आत्मा के द्वारा कनेक्टिविटी में मदद की है।
हम्म।
वचन के अनुसार संसार में होने वाली घटनाओं की कटिंग करके डायरी में, यानी इस तारीख को इस अखबार में इस तरह से आया था, पिन करके रखता था।
तुरंत नोट करते हैं।
कुछ समय तक तो मैं ऐसा करता रहा और फिर उसके बाद कंप्यूटर आ गए तो हम इसे सिस्टम में स्कैन करके स्टोर करके रखते हैं। अब देखिए क्या होता है, अगर हम अखबार में कोई खबर पढ़ते हैं, कोई भी समाचार सुनने के पहले वचन की जानकारी हो तो हम उसे वचन से जोड़ सकते हैं।
ओके।
वचन पढ़ते समय उसके सबूत ढूंढना ये हम नहीं सोचते हैं। बस हम वचन पढ़ते जाएं, हम सबूतों को जानते हैं। वचन पढ़ने पर अगर कोई घटना के संबंध में प्रभु इसे कनेक्ट करते हैं।
ओके।
देखिए उदाहरण के लिए प्रकाशित वाक्य नौ छः पढ़ते हैं, कहता उन दिनों में मनुष्य मृत्यु को ढूंढेंगे। नौ छः में मृत्यु ढूंढेंगे लेकिन नहीं पाएंगे। वो मृत्यु को ढूंढेंगे लेकिन मृत्यु उनसे दूर भागेगी। ये एक वचन है। अब कुछ साल पहले मैंने न्यूज़ में पढ़ा था, यानी मृत्यु को रोकने के लिए आर्टिफिशियल ब्लड बनाया गया, यानी नकली खून बनाया गया था। आर्टिफिशियल ब्लड संसार की खबर थी। कहते हैं कि बस बहत्तर घंटे तक ये हमें मृत्यु से बचा सकता है। हमने अलग-अलग समय से पढ़ा होगा। वचन को पढ़ने पर अगर उसे पढ़े, यानी हमें दोनों को कोरिलेट करके प्रचार करना होगा।
ओके, कोरिलेट कर रहे हैं। Okay, Bible is also a prophetic book. मतलब बहुत से लोग, मैं तो ये कहता हूँ कि अ, अगला जो होने वाला है उसके लिए हमें न्यूज़पेपर पढ़ने की ज़रूरत नहीं, बाइबल पढ़ने से ही एक क्लैरिटी मिलेगा। Bible is also driven by the Holy Spirit. तो जो उसे पढ़ रहे हैं वो भी परिशुद्ध आत्मा को उन्हें अंडरस्टैंड करना है, तभी वो परिशुद्ध आत्मा के जो अक्षर है वो उभर के आएगा। You will be able to reveal the things. अब मैथ्यू 24 को एक सिग्निफिकेंट चैप्टर में मैं देख रहा हूँ। इस मैथ्यू चैप्टर 24 को मैं इस तरह से देख रहा हूँ। जीसस क्राइस्ट की जितनी भी सेवकाई एक तरफ होने पर भी इस जगह पर वह पर्सनली कुछ विषयों को फ्यूचरिस्टिक रूप से ये होगा ऐसा साफ, क्लियरली और ऑथेंटिक रूप से कहते हैं। हर एक बिलीवर को मैथ्यू 24 एक टर्निंग पॉइंट आप क्यों सोचते हैं? इसके बाद अगर आप देखेंगे तो उनका अरेस्ट होता है, उन्हें एक फॉल्स केस में चार्ज करते हैं, क्रूसिफिकेशन, रिजरेक्शन। इसे मैं क्लाइमैक्स का जैसा देखता हूँ। देखिए मैथ्यू 24 को हमने पिछले दो एपिसोड्स में देखा, बट ये टर्निंग पॉइंट होने का क्या कारण है?
मत्ती चौबीस की स्पेशलिटी मैं अपने एंगल से कहूंगा।
ये मेरा दृष्टिकोण है। 2000 साल तक मसीहत को बचाए रखने वाले सामर्थ्य वचनों का यह अध्याय है।
ओ अच्छा, इतना वो, वो है, वजन है,
यीशु का आगमन और भविष्यवाणी के सीक्रेट का 20% यहाँ इन अध्यायों में है, भविष्यवाणियां हैं। तो ये अध्याय यीशु के वापस आने तक लोगों को आशा देता है, यानी पढ़े लिखे लोग हो, अनपढ़ लोग हो, या फिर कोई बड़े साइंटिस्ट हो, सभी को आशा दिलाता है।
एक विश्वास दे रहा है।
यानी इस अध्याय में जो वचन है, जरा सोचिए कितने सामर्थी हैं, क्योंकि 2000 साल तक रहस्य को बनाए रखना है।
करेक्ट।
यानी कभी न कभी लोग तो निराश हो जाएँगे और कहेंगे कि यीशु का आगमन इतना शीघ्र नहीं होगा। इसलिए सभी पीढ़ी को आशा दिलाने वाला यह अध्याय है, इसलिए यह अध्याय इतना महत्वपूर्ण है।
हम्म,
इसलिए अध्याय 24 में यहाँ पर परमेश्वर ने अंतिम दिनों की घटना का विवरण देकर हमें समझाया है, हमें पहले ही चेता दिया है।
ओके, लेकिन एक और एंगल में, एक क्रिटिकल एंगल में देखिए ना, आएँगे आएँगे कहकर बहुत से जनरेशन चले गए, फिर से उसी जनरेशन में क्या हम होंगे, ये क्रिटिकल एंगल से सोचने मजबूर कर रहे हैं। आप उसके बारे में क्या सोच रहे हैं?
चलिए इस प्रकार समझाता हूं।
कैसे?
कहिए कि एक दिन के स्कूल में 8 घंटे या 8 क्लास होती हैं, यानी 7 क्लास खत्म होने के बाद में हम कहते हैं कि स्कूल की छुट्टी होने वाली है। 7वां पीरियड खत्म होती है, हम कहते हैं स्कूल को छुट्टी होने वाली है, है ना? यानी शुरू से ही हम ये कहते आते हैं और 7 क्लास होने के बाद भी यही कहते हैं, बस एक क्लास बाकी है।
करेक्ट।
इसी तरह 2000 साल पहले कहा गया था यीशु जल्द आने वाले हैं, और अभी 2000 साल बीत गए, मतलब वो जल्दी आने वाले हैं। यानी ये बताने के बाद 2000 साल बीत चुके हैं। हो सकता है कि सन 2021 में ही आ जाए, यानी बस एक साल बचा होगा। इस तरह से हमें समझ लेना चाहिए।
ओके
इसको अलग दृष्टिकोण से भी देख सकते हैं।
ओके। <laughs> मैं, मैं ये इसलिए सवाल कर रहा हूँ, इसलिए मैंने शुरू में ये इसको इसे क्रिटिकली एक एंगल में देख रहा हूँ, ऐसा मैंने कहा था। पर जैसा कि आपने कहा, हर समय में ये मैथ्यू 24 बहुत साफ कहता है। पिछले दो एपिसोड में हमने जो देखा वो एक तरफ, आज हम आपने जो बहुत स्पेसिफिकली पिछले दो प्रोग्राम में फर्स्ट टेम्पल के बारे में बताया, सेकंड टेम्पल के बारे में बताया, और हम ही और बॉडी is living temple ऐसा आपने एक्सप्लेन किया, लेकिन आपने थर्ड टेम्पल का भी जिक्र किया। तो ये थर्ड टेम्पल जो है वो भी बाइबल में है, तो इस पोर्शन को हमें कहाँ और कैसे पढ़ना है, कौन सा कोरिलेशन में पढ़ना है, हम कभी-कभी इसे ग्लांस कर देते हैं, पर हम उसके सिग्निफिकेंस को कभी-कभी we don't take it seriously. तो लगभग उसका जो थर्ड टेम्पल का जो सिग्निफिकेंस क्या है, why we should take the third temple most significantly, यही मेरा सवाल है। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद हम इसका जवाब देखेंगे। कार्यक्रम जारी रहेगा।
अंतिम दिनों के संकेत में आपका फिर से एक बार स्वागत है। ब्रदर जगन, हमने ब्रेक के पहले आपसे थर्ड टेंपल के बारे में कुछ सवाल पूछा था। First temple okay, second temple आपने बताया बहुत क्लियर था, वी आर द टेम्पल. लेकिन इस थर्ड टेम्पल का सिग्निफिकेंस क्या है? Why the third temple plays a very important role in one's life, specially Bible believing person के लिए ये थर्ड टेम्पल मुख्य क्यों है, यही मेरा सवाल है।
तीसरे भवन के बारे में हम यहाँ पर देखते हैं मत्ती चौबीस पंद्रह में तीसरे भवन के बारे में बताया है। यीशु ने क्या कहा? इसलिए जब तुम उस उजाड़ने वाली घृणित वस्तु की जिसकी चर्चा दानियल भविष्यवक्ता ने की है, पवित्र स्थान पर खड़ी हुई देखो, पवित्र स्थान पर उस घृणित वस्तु को देखो। अंतिम समय के बारे में देखें तो ये एक डिक्टेटर है, एंटी क्राइस्ट बाइबल कहती है, बताया है। उसके खड़े किए जाने के लिए पवित्र स्थान की जरूरत है, जब तक नहीं है।
हम्म
जब पवित्र स्थान आएगा तो डिक्टेटर भी आ जाएगा, यानी
ओके, तो सभी एक डोमिनोस इफेक्ट के जैसे, ये आएगा तो वो आएगा।
ये आएगा तो वो आएगा। अब जबकि इस भवन के बारे में हम देखते हैं तो हमें पता चलता है वो निश्चित रूप में आएगा, क्योंकि यीशु ने कहा उसके आने के पहले मैं तुम्हें ले जाऊंगा।
ओके,
इस कनेक्शन में आप इसे समझ लीजिए, यह अंतिम समय का चिन्ह है।
जी हाँ,
भवन बनेगा तो वो आएगा, वो आएगा तो यीशु आएंगे।
ओके। क्यों क्यों ये एक कोर लैंग्वेज में ही क्राइस्ट बात कर रहे हैं? ये इसे इसे खुला कह सकते हैं ना?
खुले रूप में कह नहीं सकते।
क्यों नहीं कह सकते?
क्या आप अपने बैंक अकाउंट के डिटेल सभी को ऐसे बता देंगे?
जी नहीं।
दैट्स वेरी इंपॉर्टेंट. नहीं बताएंगे क्योंकि ये रहस्य की बात है। इसी तरह संतान इसे खोजे।
संतान को इसे खोजना है, search the scriptures and find. सो इसे खोजने वालों को ही मिलता है ऐसा लगता है।
जी हाँ, मुझे पता नहीं कितने लोग इससे सहमत होंगे। प्रभु यीशु मसीह का रहस्य केवल प्रभु की संतानों के लिए है, अन्य लोगों के लिए नहीं है।
ओके, उनका इसका वैल्यू नहीं पता है।
वैल्यू पता नहीं, उनके लिए रहस्य में रखा गया है। देखिए मत्ती तेरह में वचन नौ और दस दृष्टांतों में बताया है।
जी हाँ,
दृष्टांतों में क्यों बताया है? क्योंकि ये स्वर्ग का भेद है।
ओके,
ये कैसा सीक्रेट है, ये सभी को नहीं बता सकते हैं।
हम्म।
वैसे ही सभी को बताया तो कोई समझ नहीं पाएगा।
लेकिन क्राइस्ट खुद ही सबके लिए आए ना?
मसीह का पहला आगमन सभी के लिए है, दूसरा आगमन उद्धार पाए लोगों के लिए है।
ओके,
यानी वो क्या विश्वास करते हैं, यीशु को मानते हैं कि ये परमेश्वर का पुत्र है। देखिए, मेरी बातें सुनकर लोग ये भी विश्वास कर सकते हैं कि वो भविष्यवक्ता थे। आज भी कई लोग यीशु को भविष्यवक्ता मानते हैं, पर इससे उद्धार नहीं मिलता।
हम्म, ओके,
परमेश्वर का पुत्र है ये मानने से उद्धार होगा।
परमेश्वर के पुत्र पर विश्वास करने से अंतिम चिन्हों को देखकर विश्वास नहीं करना है, पर अंदर से विश्वास करना है, प्रेम से विश्वास करना, यही अपेक्षा है।
तो अंदर में Christ should live within us.
Within us, यीशु मेरे लिए मरे, मेरे लिए दोबारा आने वाले हैं, यही सुसमाचार है। हर समय काल में हर एक भवन महत्वपूर्ण रहा है, ये चिन्ह है। सुलेमान के समय का भवन बहुत ही महत्वपूर्ण है। दूसरे समय काल का जरूबाबेल का भवन भी अपना अलग ही महत्व रखता है।
करेक्ट.
वैसे तीसरे भवन का अपना अलग महत्व है। पहले भवन के निर्माण से लेकर उस भवन के नष्ट होने तक का जो समय है, ये एक अलग समय काल है। ये इस्राएली लोगों का समय काल है, राजा का समय काल है।
Hmm hmm
उसके बाद भी इसराइल पर कोई राजा नहीं था, नबूकदनेस्सर राज्य करता था। उसके बाद भी इसराइल का कोई राजा नहीं रहा। यानी दूसरे भवन के निर्माण के बस तुरंत बाद ही यीशु मसीह आ गए और यीशु के जाने के बाद दूसरा भवन भी नाश हो गया। लेकिन यीशु के आगमन के समय भवन निर्माण होगा, इसलिए यह महत्वपूर्ण है।
ओके.
यानी यीशु के आगमन और भवन के निर्माण के बीच में कनेक्शन है।
Hmm
लेकिन हमारी नजर भवन पर नहीं है। यही तो बात मैं यहां पर कह रहा हूं। यीशु के आगमन के बहुत से चिन्ह हैं। आकाश में है, पृथ्वी पर है, हर जगह है, समुद्र में भी हैं। उनमें से एक चिन्ह ये भवन भी है। भवन एक चिन्ह है। इसराइल देश इतने साल बाद फिर से बसा, ये एक चिन्ह है। हिब्रू भाषा फिर से उपयोग की जाती है वर्ल्ड में। हम खुद इस भाषा का उपयोग करते हैं। ये एक और चिन्ह है। एक भाषा जो लुप्त हो चुकी थी 2000 साल बाद फिर से आ गई, ये तो परमेश्वर का अनुग्रह है। वैसे ही ये भवन भी है जो नाश हो गया था, फिर से बनाया जाएगा। 2000 साल तक वो नहीं रहा। यानी इस भवन के निर्माण और यीशु के आने में बड़ा कनेक्शन है। अब लोगों को क्या करना चाहिए इसके बारे में मैं बताना चाहता हूं। ये भवन निर्माण का इंतजार करना चाहिए।
hmm
देखिए, ये चिन्ह है। यीशु मसीह ने खुद कहा, लूका में उसने कहा था, लूका अध्याय 12 में यीशु ने कहा, तुम धरती और आकाश के रूप में भेद कर सकते हो, यानी देखकर बता सकते हैं।
वो सब सही ढंग से देख सकते हैं।
बादल आगे, इसका मतलब बारिश होने वाली है, गर्मी होगी, ये सारे ऋतु पता हैं। तो इस युग के बारे में भेद क्यों नहीं जानते हो? मैं जब पहले आया था तो मेरे पहले आने के बारे में भेद बताया था, ऐसे यीशु कहते हैं, क्योंकि हमने यीशु के पहले आगमन के बारे में कही गई बातों पर ध्यान नहीं दिया, यानी संदेह किया।
हम्म
इस युग और अंतिम दिनों के चिन्हों की कभी तुलना नहीं की,
हम्म जोड़कर नहीं देखा।
एक साथ जोड़कर नहीं देखा। बिलाम ने कहा, याकूब से एक तारा उदय होगा, ऐसा तारा उदय होना है, ये उन्हें पता था ना,
हेरोद ने तो रिकॉर्ड्स निकालने के लिए कहा था, कंफर्म करने के लिए कहा था।
ये लिखा था, ये कंफर्म किया गया था, वो वचन में भी इसे देख सकते थे। तो फिर लोगों को क्या करना चाहिए था?
वह कोरिलेशन, करेक्ट।
आनंद मनाना चाहिए था ना, लेकिन वो भयभीत हो गए।
वही तो मैं सोच रहा हूँ, where are we missing the point? कहाँ मिस हो रहा है पॉइंट?
देखिए, बात तो ये थी कि वो चाहते थे कि यीशु उनके धुन में गीत गाए।
ओहो ओहो,
परमेश्वर हमारी धुन में नहीं गाएंगे, हमें उसके धुन में गाना है।
हमें उनके धुन में गाना है।
यीशु के आगमन के दो भाग हैं, एक मेमने के रूप में, दूसरा राजा के रूप में। उस समय यहूदी लोग उसे राजा के रूप में देखना चाहते थे, लेकिन वो मेमने के रूप में आए।
उसी तरह से दूसरे आगमन में भी दो भाग हैं। पहले रहस्य रूप में उठाए जाएँगे, फिर राजा के रूप में शासन करेंगे। रहस्यमय आगमन को त्याग दिया और वो राजा के रूप में आएँगे, इसका इंतजार कर रहे हैं। उस दिन उन्होंने गलती की और अभी वो उसे फिर से दोहराने वाले हैं।
वही बात। और कहा जाए तो आप एक हिडन ट्रूथ आप कह रहे हैं। बाइबल को पढ़ते वक्त हमारी जो नज़रिया वो अलग है, बाइबल के परिशुद्ध आत्मा के नज़रिए से देखने से ही वो कोरिलेट हो रहे हैं आप कह रहे हैं। सो हम we have been reading the Bible from my point, if I am reading the Bible, even reading the Bible is not from our perspective, it's from how it's written in that perspective.
मैंने पहले एपिसोड में कहा था, तीन तरीके से पढ़ सकते हैं।
जी हाँ, सही है, हाँ करेक्ट।
तीसरे तरीके की आप चर्चा कर रहे हैं, प्रभु के दृष्टिकोण से पढ़ना है।
वही तो कह रहा हूँ, उनके व्यू में न देखकर मेरे व्यू में देखने पर I am missing the hidden treasure in the Bible, ऐसा कह सकते हैं कि
देखिए, उदाहरण के साथ मैं बताता हूं ताकि आसानी से समझे। यीशु का जन्म हुआ, चरवाहों को एक तरह से खबर पहुंचा दी गई।
करेक्ट।
दाऊद के नगर में एक राजा जन्मा है। किसने कहा? स्वर्गदूत ने कहा, यानी सीधा संदेश बता दिया।
स्वर्गदूत ने कहा। जी हाँ,
उसके बाद शास्त्रियों के लिए एक चिन्ह डिस्प्ले हुआ।
एक डिस्प्ले
डिस्प्ले, उन्हें कुछ नहीं बताया गया, बस वो आसमान में देखकर जान गए। लेकिन शिमोन नाम का एक व्यक्ति पवित्र आत्मा की अगुवाई में भवन में जाता है।
ये आ रहे हैं
तीन तरह के लोगों ने उस बालक के जन्म को तीन एंगल से देखा,
और तीनों को तीन अलग खबर,
तीन एंगल से देखा, लेकिन न्यूज़ तो एक ही थी। ये तीन अलग प्रेजेंटेशन।
न्यूज़ एक ही है, प्रेजेंटेशन।
अब हम लोगों को पवित्र आत्मा की अगुवाई में संदेश पाना है।
ओके,
यहूदी लोग स्वर्गदूत के संदेश के लिए इंतजार कर रहे हैं, वो इंतजार कर रहे हैं।
हम्म, जी हाँ,
ऐसे लोग हैं, उनकी नजर आकाश पर है कि क्या कोई चिन्ह दिखाई देगा, ऐसे वो देख रहे हैं।
जी हाँ, जी हाँ। एक छोटा सा ब्रेक लेंगे। आप जो कह रहे हैं वो ये होली स्पिरिट को आधार पर रखते हुए, तो ये बेस वहीं पर है। अ, ब्रेक के पहले मैंने जो सवाल किया है, अ, क्राइस्ट जो कह रहे हैं मैं जाऊंगा, I will send the Holy Spirit, मेरे से ज़्यादा आप करेंगे ऐसा कह रहे हैं। तो इतना पावरफुल एक होली स्पिरिट हमें जब दे रहे हैं तो हम किस तरह उस होली स्पिरिट के अंदर, उस उस रीम के अंदर जाकर और और बाइबल को पढ़कर और नए डायमेंशन से हम कैसे जाएं, यही मेरा सवाल है। Again I am asking from the context of Matthew 24। आगे बात करेंगे।
वेलकम बैक टू अंतिम दिनों के संकेत। ब्रदर जगन, ब्रेक के पहले जो सवाल मैंने किया वो डीप होने पर भी वो बहुत को रिलेटिंग है, क्योंकि Bible facts, Matthew chapter 24 सब कुछ फंडामेंटली पवित्र आत्मा के आधार पर है। तो मेरा सवाल था, क्राइस्ट क्या कह रहे हैं, मैं जाऊंगा but I send something more than what you can do with the Holy Spirit. इस स्टेटमेंट को और मैथ्यू चैप्टर 24 को आप किस तरह से देख रहे हैं?
पवित्र आत्मा को हम कैसे देखते हैं, यह हर एक व्यक्ति का अलग नजरिया है। सच में देखा जाए तो पवित्र आत्मा का अपना एक एंगल है, जो कि वचन है, लिविंग वर्ड।
तो वचन में इस तरह का
तीन वचन है हमारे पास।
हम्म
अब्राहम के समय परमेश्वर ने कहा, मैंने उन्हें सिखाया, मैंने उन्हें वचन दिया, यानी मैंने उन्हें बता दिया है। ये स्पोकन वर्ड है, बता दिया है, स्पोकन।
स्पोकन,
और फिर मूसा के पास में लिखित रूप में वचन दिया, रिटन वर्ड।
written word,
हमसे कहा पवित्र आत्मा आएगा और सारे सत्य में वो तुम्हारी अगुवाई करेगा, लिविंग वर्ड। पहले स्पोकन वर्ड, फिर रिटन वर्ड, हमारे लिए लिविंग वर्ड।
written word, living.
अब्राहम से जो कुछ भी कहा गया था वो उसने बिल्कुल वैसे ही ठीक ठीक किया था, है ना?
Hmm
मूसा को लिखित रूप में दिया, उसने वैसे ही किया। हमारे अंदर वास करने वाले पवित्र आत्मा के अनुसार अगर हम करेंगे तो अभी हम उसके अनुसार चलने वाले बनते हैं।
so which means I have to be in sync with the Holy Spirit.
Yes, for each and every day you must be guided by Holy Spirit.
ठीक है ना? By the Holy Spirit. और जब वो सिंक नहीं होती है तो हमें डर लगता है
केवल भय नहीं, लेकिन गलती करने पर।
और गलती कर बैठते हैं,
गलती पाप नहीं है, इधर जाने के बजाय उधर चले जाए तो वो गलत है।
लेफ्ट जाने के बजाय राइट चले जाते हैं। करेक्ट,
यही पवित्र आत्मा की अगुवाई न पाने का नतीजा होता है। जैसे यहूदी लोग व्यवस्था के अनुसार काम करते हैं, वैसे पवित्र आत्मा के मार्गदर्शन में हमें करना है। हमें प्रतिदिन बाइबल पढ़नी चाहिए। प्रतिदिन बाइबल पढ़िए।
जी हाँ, हाँ।
हम थोड़ी बाइबल पढ़ते सोचते मेरा काम हो गया है।
और कहा जाए तो टाइम डाल कर पढ़ते हैं
थोड़ा समय बाइबल पढ़ते हैं और तृप्त हो जाते हैं, समय हो गया।
कि हमने ख़त्म कर दिया।
लेकिन आपको प्रतिदिन की अगुवाई की आवश्यकता है। आपके अंदर जो पवित्र आत्मा है उसी के पास ये उपलब्ध है।
जी
वही आपकी प्रतिदिन अगुवाई करेगा। आज मुझे जिन वचनों की आवश्यकता है मुझे बताइए।
हाँ,
कहते हैं ना, वे संदेश देने के पहले इसकी खोज करते हैं। कुछ विशेष काम करते समय वो वचन को ढूंढते हैं
करेक्ट। उससे जैसे कि सूट हो जाए
जो सूट हो, यानी समस्या आने के बाद में उस समस्या से संबंधित वचन वो ढूंढते हैं, उसी में संतुष्ट होते हैं।
और कहा जाए तो उस समस्या का समाधान हमसे प्रभु कह रहे हैं हमें सुनाई देगा।
लेकिन देखिए, परमेश्वर ये कहते हैं कि तुम में लिविंग वर्ड है, प्रतिदिन तुम्हारी अगुवाई करेगा, हर विषय के बारे में बताएगा, हर विषय में अगुवाई करेगा।
हम्म
वो जीवित वचन है पवित्र आत्मा, और उसी ने हमें ये वचन दिया है।
ओके। ये बाइबल।
ये बाइबल। पवित्र आत्मा ही वचन के बारे में सब कुछ जानता है, इसलिए केवल वही हमें ठीक-ठीक बता सकता है कि वचन में कहां पर क्या लिखा है। घटने वाली सारी बातों को वो जानता है। संसार के सृष्टि के समय से जल पर मंडरा रहा था।
करेक्ट।
संसार में होने वाली सारी बातें वो जानता है। उन घटनाओं से जोड़ने का सही काम वही कर सकता है। इसलिए कहता हूं, पवित्र आत्मा के बिना बाइबल पढ़ेंगे तो कुछ भी समझ नहीं आएगा।
नहीं समझेगा और वो दूसरे किसी कोरिलेशन में चला जाएगा, मिसकोट करेंगे
जी हां, बाइबल में गलती ढूंढने के लिए लोग बाइबल पढ़ते हैं, लेकिन उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आता है।
गलती निकालने के लिए, क्योंकि वो पवित्र आत्मा के उस रिश्ते में नहीं है।
वो शारीरिक रूप में इसे पढ़ते हैं, लेकिन हम दूसरी तरह से बाइबल पढ़ते हैं।
जी हाँ।
यीशु मसीह इन्हें बिल्कुल अलग दिखाई देते हैं। उनमें से कुछ लोगों के लिए भविष्यवक्ता हैं, दूसरों के लिए बढ़ई के पुत्र हैं, तो किसी के लिए परमेश्वर के पुत्र हैं। ऐसा क्यों है?
हम्म
पवित्र आत्मा ने कहा, इसलिए वो कहते हैं। इस तरह बाइबल पढ़नी है।
हम्म सो आप जो कह रहे हैं इस पोर्शन में, coming back to Matthew chapter 24, पवित्र आत्मा से एक क्लियर कॉरिलेशन, जब हम इस इस डिटेल को जब हम पढ़ते हैं, इतने सारे फैक्ट्स क्लियरली साफ साफ, मैं इस तरह ही आऊँगा, ये सब रहेगा, आप धोखा मत खाना, इन सबको देखिए, जैसे कि हमारे एंड टाइम साइंस जैसा कार्यक्रम के शीर्षक जैसा बहुत साफ साफ प्रभु ने ही कहा है। जब हम इसे डाइसेक्ट करते हैं तो हम अभी कहाँ हैं, 2020 में हम कहाँ हैं,
2020 के लिए हम ये नहीं कह सकते कि अंतिम समय है, लेकिन हम जान सकते हैं कि अंतिम समय बहुत करीब है। वो कैसे? क्योंकि पहले इस्राएल देश बन गया है, यानी एंड टाइम का ये स्टार्टिंग पॉइंट है। जैसे लिखा अंतिम दिनों में वो लौट आएंगे, वैसे ही वो लौट आ रहे हैं। अगली बात, उनको यरूशलेम मिल गया। यरूशलेम पाना ये अंतिम दिनों का चिन्ह है। 2018 में ये मिल गया। अब केवल तीसरे भवन का निर्माण होने का काम बाकी है। भवन निर्माण होते ये चिन्ह पूरा होगा। ये भवन निर्माण का काम जो है कितनी तीव्रता से होगा, यानी इसकी ये तैयारी है, ये है प्रिपरेशन। इस एंगल से अगर हम देखेंगे तो हम जानेंगे कि अंतिम दिन कितने करीब हैं।
how close we are,
भवन का निर्माण तो ये सबसे महत्वपूर्ण बात है। पहला भवन, दूसरा भवन एक ही जगह पर बनाया, तीसरा भी उसी जगह पर बनाना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं बना सकते क्योंकि ऐसी परिस्थिति नहीं है, क्योंकि यरूशलेम में दूसरी आस्था का भवन वहां पर अस्तित्व में है। 1967 में उनकी व्यवस्था के अनुसार वो दूसरी आस्था के भवन को तोड़ नहीं सकते हैं, तो वो उसे ऐसे ही रहने देंगे।
करेक्ट.
यानी भवन बनाना है तो दूसरी जगह पर उन्हें बनाना होगा, उस जगह पर नहीं बना सकते। अब उस भवन के निर्माण के लिए दूसरे कार्य कर रहे हैं और इसलिए वो चाहते हैं कि दूसरी जगह पर भवन निर्माण कर लें। तो अब भवन निर्माण के लिए वो दूसरी जगह निर्माण की तैयारी कर रहे हैं। ये वो खुद कर रहे हैं, ये निर्माण का काम वो खुद कर रहे हैं। अगर हम तैयारी की बात कर रहे हैं तो यहां पर आश्चर्य की बात यह है, भवन निर्माण के लिए जितना पैसा चाहिए सब तैयार है।
ईंटें भी खरीद ली हैं, बर्तन भी खरीद लिए हैं। आश्चर्य की बात यह है कि निर्माण के लिए कंपनी से बात कर ली है, जल्दी पूरा कर लें, यानी सब तैयार है, प्लान भी तैयार है।
जल्दी पूरा कर ले।
हो सकता है कि भवन के निर्माण में यहाँ पर अंतिम समय में युद्ध भी छिड़ जाए, यानी भवन निर्माण करने का समय ऐसा होगा जहाँ पर युद्ध छिड़ जाए, इस तरह हो सकता है। हम इसे थर्ड वर्ल्ड वॉर कह सकते हैं। यहेजकेल अध्याय अड़तीस और अध्याय उनचालीस में, दोनों अध्याय में एक युद्ध के बारे में बताया है और इस युद्ध के दौरान इसराइल में भूकंप आएगा, इस तरह से बताया गया है। यहेजकेल अड़तीस में बताया गया है।
वो भी क्लियरली वर्ड ऑफ गॉड.
जी, बताया गया है। यानी प्राकृतिक रूप में हम कह सकते हैं कि यह भवन भी गिर सकता है, यानी उसी जगह पर भवन निर्माण हो सकता है। और इस समस्या को दूर करने के लिए जानते हैं कौन आएगा? ये डिक्टेटर वहाँ पर आएगा।
ओके,
प्रकाशित वाक्य सत्रह नौ में लिखा है कि वो रोम नगर से आएगा।
वो भी रेवलेशन में क्लियरली है।
जी हाँ, सात पहाड़ियों के नगर से आएगा। सात पहाड़ियों का नगर यानी Quirinal, Viminal, Capitoline, Aventine, Valentine, Caelian, Esquiline, ये सात पहाड़ हैं जो रोम नगर में हैं। संसार में सात पहाड़ वाला नगर है। बहुत से लोग कहते हैं सऊदी अरेबिया में होगा, लेकिन वैसे वहाँ पर नहीं है। सेवन हिल्स सऊदी अरेबिया में नहीं है। सात पहाड़ी वाला नगर तो केवल रोम है, यानी वो रोम से आने वाला है, यानी रोम से ही वो डिक्टेटर आने वाला है।
जी,
अमेरिका के जैसे ही यूरोप बदलेगा।
ओके।
देखिए, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय इंग्लैंड सुपर पावर था, दूसरे विश्व युद्ध के बाद अमेरिका सुपर पावर बना। थर्ड वर्ल्ड वॉर में यूरोप सुपर पावर होगा। यूरोप सुपर पावर बनेगा तो यूरोप में है इटली, और इटली की राजधानी है रोम।
सो ये सब आप जो कह रहे हैं ये बिब्लिकल फैक्ट्स के साथ ही कह रहे हैं।
Hundred percent.
ओके, तो आगे बात करते हैं। अ, पवित्र आत्मा के बारे में बात की, थर्ड टेंपल के बारे में बात की। Maybe in the next program we'll talk about more on the third temple का टाइमिंग, उसके बारे में बात करेंगे। बट एक और सवाल के साथ इस प्रोग्राम को ख़त्म करूंगा। अब यही मैथ्यू 24 को अलग-अलग राइटर्स लिख रहे हैं। ल्यूक लिख रहे हैं, अ, मार्क लिख रहे हैं, जॉन भी कुछ अलग कॉन्टेक्स्ट में कुछ अलग कह रहे हैं। एक एक राइटर एक एंगल में कुछ लिख रहे हैं, स्पेशली ये क्राइस्ट का जो ये प्रेडिक्शन है उसके बारे में। एक जगह पर एक और राइटर ये लिख रहे हैं, he is comparing this with time of Noah. ओ, नोवा के समय में जब फ्लड आया था तो इस तरह का जो इस समय को जो स्पेसिफिकली नोट करके बता रहे, तो इस कॉन्टेक्स्ट में क्यों पवित्र आत्मा इसे रिवील कर रहे हैं। जारी रखेंगे हम अगला कार्यक्रम में अलग-अलग फैक्ट्स के बारे में हम बात करेंगे। ब्रदर जगन, बहुत सारी चीज़ इंटरेस्टिंग है। इसी शीर्षक के अगले कार्यक्रम में हम फिर से मिलेंगे।